बीगिनर्स है या श्टॉक मार्केट में आप पहली बार एंटी कर रहा है और मार्केट में आप सेफ साइड में आप इंवेस्टमेंट करना चाहते हैं और आपको कौन से उप्सन का यूज करना चाहिए उसके लिए मैं आपको पूरी जानकरी आच्छी वीडियो में बताने आप इसके लिए में आप इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप आई-पयो में एप्लिकेशन लगा कि आप इसमें अलॉट्मेंट की जो प्रसेस है उसको आप कितने अपने फेवर में कर सकते हैं क्योंकि यह देखा जाता है कि जो लोग आई-पयो में क्यों नहीं मिलता है इसका क्या कारान इसकी वजह को भी हम यहां पे समझने वाले हैं तो सबसे पहले हम आई-पयो में एप्लाई करने के लिए यूप इमोट्स हैं किस परका से एप्लिकेशन लगाते इसके बारे में समझेंगे और आपको यहां पर आपके कुछ एक जो ड क्योंकि हैं आपको 5x मकुत में मिलता है जिसमें आप कम माउर्ट में उसलोर रहे हो सबसित है 2 जिसमें यहां पंडाना से बात करते हैं तो एंजवन एप्लिकेशन में आपको होंपेज पे एक IPO का बटन देखने को मिल जाता है इसके अब हम जैसे क्लिक करते हैं तो यहां पर जो अपकमिंग अब यहां पर जो आए हुए है तो आपको देखने को मिलेंगा कि यहां पर एक IPO है जिसमें अच्छा कासा रिस्पॉंज देखने को मिलेंगा है यहां आज पहला दिन था और यहां पर जाए टू पांट सिक्स्टाइम वन टाइम यह आई प्यो और सब्सक्राइब हो चुका ह अब जैसे कि हम इस IPO में एप्लिकेशन लगाना चाहते हैं तो इसको बख्लिक करेंगे यह IPO जो है यह 4 दिनों के लिए खुला रहेंगा जिसे कि आपको देखने को मिलेंगा इसमें हम 4 दिनों के लिए तक के और लगा सकते हैं अब सबसे पहली बात आती है कि अगर आप अगर आपने मल्टीकल यह एकाठ लॉटालट मेंट मिला तो आपको जो फंड ब्लॉक हो जाता है जो फैंद के यहूद आपको लगाना चाहें है जिससे आपको IPO का सब्सक्राइब हो जाते हैं इसमें का सब्सक्राइब अपने विलेना है इसलिए मुल्टि एकांट चाहिए उसलिए फ्युर में लिकांट को डिसकेब्स में लगाए रखाय आप इसके हैं अपने family members के आप जिसन पर भरुष सकते ह और उनकी ID से आप IPO में एक lot के लिए application लगा सकते हैं आप जितने ज़्यादा lot के लिए application लगाएंगे उतने ज़्यादा आपके IPO के lot band की संभावना बढ़ जाती है अब जैसे कि हम आप इस company की बात कर रहे हैं तो इस IPO में जैसे कि के 99 रुपीस का सेट किया गया है अब यहाँ पर maximum lot के लिए application लगाना है तो 33 lot के लिए यहाँ पर हम application लगा सकते हैं और 33 lot में जो शेयर आएंगे यह 4950 quantities आएंगी जिसके लिए जो investment यहाँ पर लगने वाला यह 490,000 50 रुपीस हमें लगेंगा अब आपको देखने को मिलता है यहाँ पर company जो fund जुटाना चाहती है यह 308.88 करोड रुपे जुटाना चाहती है company जो fund जुटाएंगी इसमें हो सकता है वो अपने business को बढ़ाना चाहती है यह अपने कर्जे को कम करना चाहती है तो इसलिए यह company market में IPO को लेकर आई हुई है अब आपको देखने को subscription का number देख सकते है कि इसमें कितना IPO सब्सक्राइब हो चुका है अब IPO के बारे में हम बात करते कि IPO कब से कब तक खुला रहेंगा इसका allotment कब मिलेंगा तो यह IPO 24 अगस्ते खुला है और यह IPO 28 अगस्त को इस IPO का offer end हो जाएंगा इस IPO का allotment एक 31 अगस्त के कर दी जाएंगा इस IPO को जो लिस्टिंग है 5 सितंबर को हमें NSE और BSE दोनों stock exchange पर होती हुई नजराएंगी अब कंपनी के बारे में कुछ जानकर आपको यहां पर देखने को मिलेंगी कि कंपनी किस पकार से काम करती है कंपनी का कारोपर क्या है कंपनी railway project project irrigation network में काम करती है मतलब काफे negative factor को आप यहां पर देख सकते हैं कि IPO में आपको application लगानी चाहिए यह नहीं लगानी चाहिए आपको risk के यहां पर तीन negative point भी देखने को मिलेंगे इन negative point और positive point करने के बाद इस IPO में application लगा सकते हैं इसके बाद अधिक जानकरी के लिए Android application ने यहां पे PDF भी लगा के रखा ह है इस PDF को देख कर हम यहां पर IPO से सम्मदी अधिक जानकरी find कर सकते हैं इसके apply now बटन नीचे देखने को मिलेंगी इस पर click करना है number of lot mention करना है मैं यहां पर एक lot के लिए order लगाना चाहता हूं एक lot में जो quantity आ रही है यह 150 quantity आएंगी आपको यहां पर देखने को मिलेंगा कि यहां पर जो प्राइज है 94 और 99 तो यहां पर जो हमें order लगाना है यह cut off पर लगाना होता है मतलब कि जो प्राइज आपको यहां पर लेखने को मिले रहा है higher price उस पर हमें order लगाना है और यहां पर जो investor टाइप है यह individually रखना है और debit account number आपका body part यहां पर आ जाता है आप UPAID जो भी यूज करते है phone पे पे टेम पे गूगल पे वह आपको यहां पर रखना है उसके बाद आपका जो amount है जो 14,850 रुपी जो है यह आपको अपने saving account पर रखना है क्योंकि आपको फंडरी saving account से block होता है debit account से नहीं होता है इसके apply for IPO के उपर click करना है जैसे click करते है त इस link के उपर हमें आपको अपर click करना है एक OTP नंबर आएंगा उस OTP नंबर को आपको इंटर करना है जैसे इंटर करते हैं तो हमारा जो IPO में order वो लग जाता है और जो हमारा fund है वो हमारा saving account में block हो जाता है जिस दिन IPO का lotment आएंगा तो हमारा जो shares है अगर हमें IPO का lotment मिलत है तो हमारा fund है अपने semi account से deduct हो जाएंगा और उसके बदले में जो shares है वो हमें एंजर्वन के डिमेट एकाउंट में credit कर दी जाएंगे और अगले दिन IPO के लिस्टिंग होंगी और उससे हम बेज के हम अपना benefit माते book कर सकते हैं तो दोस्तों इतनी simple सी इतनी आसान सी process है जि को सब्सक्राइब जरू करें बेल नोटिफिकेशन कौन करते हैं कि स्टॉक मार्केट से जुड़ा हुआ हरक लेटर्स अपडेट आपको समय समय पर मिल सकें मिलते हैं दोस्तों अग्रे ने वीडियो में ने टेकनिकल एनलिसेस के साथ तब तक के लिए नमस्कार